प्रॉब्लम होती है।
sam pitroda की तो बात छोड़ो, वो पता नहीं विदेश में बैठ के क्या-क्या बोलते हैं। और बेसिकली अगर ये कहो कि कांग्रेस का अगर सबसे बड़े कोई दुश्मन है तो अपने अंदर अपने आप ही हैं और कहते हैं हमको हैं, तो उनको उनकी बात छोड़ो, उनका तो दिमाग की हालत क्या है पता नहीं, क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं।
जी, इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा में ये होता है कि अगर किसी की 100 मिलियन डॉलर की संपत्ति है तो 55 सरकार रख लेती है, ऐसा यहाँ भी होना चाहिए। मैं इसके समर्थन करता हूँ इसका।
देखिए, जो पिछले दिनों जो बातें चल रही हैं उसको बल दे रहे हैं, और ये, ये क्या दिमाग की हालत है sam pitroda की, वो कह नहीं सकते वो क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं।
जी, robert vadra अमेठी में ऑफिस के बाहर पोस्टर लगे हुए हैं और स्मृति ईरानी कह रही हैं कि आ, आ, उनके जीजा जी को, राहुल गांधी के जीजा जी को अगर जगदीशपुर के लोगों के बारे में पता है तो संपत्तियों के कागज छुपाने की जरूरत है।
देखिए, देखिए जहां तक robert vadra vadra साहब की बात है, वो तो कह रहे हैं उन्हें कई पार्टियां टिकट दे रही हैं, तो इसका मतलब है कि अंदर कांग्रेस में या सो कॉल्ड इंडिया गठबंधन में जो आपस में लड़ाई है वो तो है ही है, कांग्रेस में नेताओं में भी लड़ाई है ही है।
हम्म।
यह तो मुझे लग रहा है परिवार के अंदर ही ऐसा हो रहा है जो खुल्लम खुल्ला वो थ्रेट दे रहे हैं कि उनको कई पार्टियां लड़ाना चाहती हैं। तो ये मुझे नहीं पता कि क्या होगा कांग्रेस का, और बस अपने आप में ही सब कुछ होने को तैयार है।
छत्तीसगढ़ के उनका जो दिमागी संतुलन है वो ठीक नहीं है सर।
बघेल साहब का मुझे लगता है खुद दिमाग का संतुलन ठीक नहीं है, जो पूरे देश के हालात हैं और कांग्रेस जो मरती जा रही है, सो कॉल्ड जो इंडिया गठबंधन मरता जा रहा है, उससे उनके दिमाग की हालत ऐसी हो गई है। और जो हमारा 400 के पार का नारा है उससे उनकी दिमाग की हालत ऐसी हो गई है कि वो कुछ का कुछ बोल रहे हैं, असलियत में उनके दिमाग की हालत ही ठीक नहीं है।
जी, मनमोहन सिंह का जो।